अच्छा, ये देखें इसकी जो कंस्ट्रक्शन पैटर्न नज़र आ रहा है ना, ये जिस तरह जैनिज़्म के टेम्पल से उनसे मिलता जुलता है। उसमें थोड़ा सा लेयर्स होती हैं ईंटों की, इसमें इन्होंने स्मूथ एक डिज़ाइन रखा हुआ है। और ये एक जिस तरह लेयर्स हैं एक टोम की जो है ना, एक के बाद एक आपको दिखाई दे रही होंगी। जी, तो Ghoom With Mohsin Jee में welcome करते हैं आपका। आज हम मौजूद हैं मुल्तान के काफ़ी कदीमी मुकाम पर। एक हमारा कल्चरल और हिस्टोरिकल हेरिटेज है जिसको Shiv Temple कहा जाता है। और ये तो काफ़ी जो है ना हिस्टोरिकल देखने में नज़र आ रहा है। कहा यह जाता है कि ये मोर देन 100 ईयर्स ओल्ड है। आए कुछ इसके आपको दिखाते हैं। सामने कुछ नंबर प्लेट्स भी लगी हुई हैं जिसके ऊपर लिखा हुआ है कि इसको रोशन दास नाम के किसी शख्स ने ये बरांडा जो है ना इसको तामीर किया था। ये जो shiv mandir है, यहाँ पे रिलीजन के हवाले से हिंदुइज़्म की प्रैक्टिसेस काफ़ी अरसे से चलती आ रही हैं, लेकिन इसको मुख्तलिफ़ अदवार में इसकी तज़ीन व आराइश, इसकी जो रिपेयरिंग और रिहेबिलिटेशन का काम होता रहा। अभी भी हम इसकी बिल्डिंग देख रहे हैं ना, तो बहुत सी जगहों पे जो है ना आपको नज़र आएगा कि पुराने पिलर्स हैं, उनके अंदर जो है ना उनको दोबारा रिहेबिलिटेट करके उनकी सपोर्ट बना के उसको जो है ना कमरों में कन्वर्ट किया गया। इसमें राहदारियाँ थी, डिफरेंट जो है ना अलमारियाँ थी और इस तरह की चीज़ें थी जो इस चीज़ की अक्कासी करती हैं कि यहाँ पे पहले एक काफ़ी रिच इन कल्चर जो है ना एक मंदिर हुआ करता था जिसका नाम था Shiv Temple. इसकी प्रैक्टिसेस अभी भी यहाँ पे लोग विज़िट करने आते हैं, इसको देखते हैं और इसकी प्रैक्टिसेस भी चलती रहेंगी। तो आपको कुछ हम इसकी दिखाते हैं। इसकी इंट्रेंस में भी कुछ एक नंबर प्लेट्स हैं जिसके अंदर हिंदी ज़ुबान में, अब नंबर प्लेट मैंने कहा उसमें कुछ वर्डिंग लिखी हुई है जिसमें कुछ डेट्स और साथ साथ हिंदुइज़्म में कुछ लिखा हुआ है हिंदू लैंग्वेज में, कि जो ये बताते हैं कि यहाँ पे लोग जो है ना इस मंदिर को नजराने के तौर पे इसको चलाने के लिए कुछ कंट्रीब्यूशन करते रहे और अपने प्यारों के नाम से यहाँ पे प्लेटें लगाते रहे। अच्छा, इसमें यह है कि इसका जो ये वाला हिस्सा है, ये देखिए, ये है कि जो बरामदा, ये अभी अभी जो है ना ये जो हिस्सा है ये सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट के अंदर है। इन कमरों में जो है ना उनके ऑफिसेज हैं, लेकिन आपको नज़र आएगा ये जो पैटर्न आपको ये नज़र आ रहे हैं और डिफरेंट अंदर भी आप देखेंगे तो कुछ इसमें जगह ऐसी जहाँ से नज़र आता है कि ये इसके अंदर जो पैटर्न यूज़ किया गया है वो ओल्ड है, जो कि टेम्पल को डिपिक्ट कर रहा है। ये जो मंदिर का जो ये बरामदा है ये बाद में तामीर किया गया है, 1997 में इसको तामीर किया गया है। इसकी मज़ीद आपको दिखाते हैं चीज़ें। हाँ जी, तो ये वो जगह जिसका मैं आपको बता रहा था कि जो ये ट्रू स्पिरिट में ये ज़ाहिर करता है कि यहाँ पे पहले एक टेम्पल हुआ करता है। ये देखें, यहाँ पे अगर आप जूम करके देखेंगे तो ये अंदर इसके जो है ना ये डिज़ाइनिंग करके जो पिलर थे उनको रिहेबिलिटेट किया गया, उनकी मरम्मत की गई, उनको दोबारा खड़ा किया गया। और इसको ये भी एक किस्म का बरामदा टाइप की जगह लग रही है, लेकिन बाद में इसको कमरे में कन्वर्ट किया गया। सेम इसी तरह आप ये देखें, इसकी जो विंडोज़ थी इनकी कंस्ट्रक्शन भी ओल्ड पैटर्न की है और अभी भी ये सामने आपको एक नंबर कुछ हिंदुइज्म में लिखा हुआ नज़र आएगा। ये इसको हम डिस्प्ले भी कर देंगे कि ये भी कुछ जाहिर कर रहा है कि यहाँ पे रिहाइश थी। मीनवाइल इसके सामने आप देखेंगे तो वो सामने आपको नज़र आएगा, ये भी बिल्कुल टेंपल के अपोजिट साइड पर है। यहाँ पे भी इनकी कोई रिलीजियस प्रैक्टिस हुआ करती थी। ये भी टॉम नुमा है और ये काफ़ी बेहतरीन हालत में है। ये आपको नज़र आ रहा होगा बिल्कुल मेरे बैक साइड पर। इसका एरिया जो था वो काफ़ी, टेंपल का जो एरिया था वो काफ़ी बड़े एरिया पे मुहीत था। अभी जब हमने एंट्रेंस की तो हमें पता चला कि काफ़ी पीछे से ही जो है ना ओल्ड बिल्डिंग जो है ना वो हमें दिखाई दे रही थी। ये जिनका मैं अभी जिक्र कर रहा था कि ये वही नंबर प्लेट्स हैं जो इसके अहाते में लगी हुई थी। मान भाई जी, तो ये मैं बता रहा था कि टेंपल की जो इसकी जुरिस्डिक्शन थी वो काफ़ी ज़्यादा थी। ये एक आपको नज़र आ रहा है, ये इनकी रिलीजियस प्रैक्टिस की जगह थी और ये यहाँ पे ये एरिया टेंपल का था। ये देखें, ये सामने आपको ये टेंपल नज़र आ रहा है। मीनवाइल अगर आप वो देखेंगे ऊपर आपको टेंपल का टॉम नज़र आ रहा होगा। ये आप देख सकते हैं ये shiv mandir जो है ये उसका ऊपरी हिस्सा नज़र आ रहा है आपको, जो उसका ऊपर गुंबद जो टॉम होता है। फिर ये सामने एक आपको बिल्डिंग नज़र आएगी और उसके बाद अभी यहाँ पे रिहाइश रखी हुई है, फैमिली रह रही। तो ये जो एरिया है ये देखें, ये काफ़ी खूबसूरत है। आप इसको थोड़ा सा देखेंगे, एक हम दूर से इसको देखने की कोशिश करते हैं तो ये ऊपर जिसका डोम है उसके ऊपर काफ़ी खूबसूरत जो है ना एक वो लीव्स का पैटर्न बना हुआ है। और इसके कॉर्नर्स के ऊपर आप देखेंगे तो ये देखें, और ऐसा लगता है कि इसकी चारों साइडों पे जो है ना विंडोज़ थी। ये इसका मेन दरवाज़ा ये देखें, और ये सामने आपको नज़र आएगा कि ये कुछ नंबर प्लेट पर लिखा हुआ है। जब इसके दरवाज़ों को देखते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा ओल्ड हमें कंस्ट्रक्शन इसकी लग रही है।
इसके अंदर जाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं अंदर कुछ सामान वगैरह रखा हुआ। ये देखें नीचे भी कुछ निशान और ये कोई चबूतरा टाइप बना हुआ, कोई इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं है अंदर से इसको देखने की। इस साइड भी देखें, ये चारों कॉर्नर पे इसी तरह का डिज़ाइन बना हुआ, अंदर काफ़ी सामान रखा हुआ है। तो वो ऊपर जो आपको टोम नज़र आएगा वो ज़्यादा कुछ क्लियर नहीं है, लेकिन ऐसे लग रहा है कि काफ़ी ज़्यादा ओल्ड है। इसको बार बार मल्टीपल टाइम जो है ना इसके ऊपर कलर्स किए गए। तो यहाँ से जब देखेंगे इसके दरवाज़ा आपको सेम इसी तरह इसकी ये साइड। और ये shiv mandir का एक हिस्सा था, तो आपको मज़ीद भी जो है इसका विजिट करवाते हैं। तो अभी हमने आपको दिखाया इसका जो टेंपल था उसका नीचे का हिस्सा, जिसमें उसके आपको नज़र आ रहा होगा मेरे अकब में है एक रिलीजियस प्रैक्टिस की एक चबुर्जी टाइप एक गुंबद नुमा बनी हुई है। इसके इस अहाते में ये महकमा औकाफ के अंडर है। ये भी एक काफ़ी बड़ा एरिया है। इसके पीछे आप दिखाएंगे, अब ये देखिए कमरा है जो भी, ये भी काफ़ी ओल्ड है। तो अभी हम आपको लेके जाते हैं टेंपल के ऊपरी हिस्से में, जहाँ आपको दिखाते हैं कि वो इस वक्त कैसा है और उसकी क्या सिचुएशन है। तो चलें मेरे साथ, तो चलें अब आपको टेंपल का ऊपर वाला हिस्सा दिखाते हैं। काफ़ी मुश्किल है, यहाँ तो ऐसे हाथ रख के चढ़ना पड़ेगा, इतना मेरा वजन है जी। तो अब मैं आ चुका हूँ टेंपल के ऊपर वाले हिस्से में। आप भी ऊपर आ जाएं और आपको भी विजिट करवाते हैं ऊपर का हिस्सा जी। तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ, ये Shiv टेम्पल जो है इसके बिल्कुल सेंटर में ये एक अहाता हुआ करता था, जैसे आप देख सकते हैं। अभी यहाँ कोई मजहबी प्रैक्टिस चल रही है तो आपको शायद क्लियरली विजिबल ना हो। वो सामने आपको एक नज़र आ रहा होगा, वो एक ये समझ लें कि वो भी कोई वर्शिप टाइप एक जगह बनी हुई है। वो जो पीर ज़मीन वाली है, इसका अहाता हुआ करता था। और ये देखें, ये बहुत खूबसूरत इसका व्यू आ रहा है यहाँ से। ये इसकी साइडें, ये अगर आप क्लोजली इसको ऑब्जर्व करें, ये देखिए इसके पिलर्स को और इसकी जो है ना उस वक्त की फिनिशिंग को। इसकी कोई हिस्ट्री इतनी कोई ओल्ड नहीं है, documented more than I think 100 years होगा, लेकिन अब ये बहुत खस्ता हाल हो चुका है। देखिए इसकी साइड के ऊपर अभी भी ये गोल्डन कलर हुआ हुआ, ये I think ये पहले का ही था, ये कोई अभी का नहीं है। ये देखें काफ़ी रिस्की और काफ़ी ट्रिकी है। ये आप इसकी गली है साइड पे। अच्छा, अभी हम आपको टॉम्ब का जो ना इंटरनल पार्ट दिखाने की कोशिश करेंगे। ये देखें, ये सामने जो आपको नीचे जो है ये फ्लोर नज़र आएगा, ये उसी वक्त की जो ना टाइल्स मल्टीपल कलर की इसमें आपको विजिबल होंगी। फिर इसके चारों तरफ जो है ना इस तरह वेंटिलेशन के लिए ये लगाए गए, डोर्स भी इसके चारों तरफ हैं। और ये सामने इनका जो है एक जहाँ पे इसको प्रैक्टिस किया जाता था रिलीजियस प्रैक्टिसेस को। मीनवाइल अगर हम इसके ऊपर टॉम की तरफ देखें तो वो भी काफ़ी जो है ना खूबसूरत, ये देखें, और काफ़ी वेल स्ट्रक्चर्ड है और कंडीशन भी इसकी काफ़ी खूबसूरत है। तो ये काफ़ी एक अच्छा है। ये हाथा हुआ करता था, ये ऑलमोस्ट ये मोर देन आप कह लें कि 1 एकड़ इसका, जब ये अपनी ओरिजिनल हालत में होता होगा तो इसका एरिया था। क्योंकि जब हम इंटर हुए हैं तो काफ़ी पहले से हमें जो ना ओल्ड जो बिल्डिंग्स थी उनके हमें कुछ रिमेन मिले हैं ना, और उससे लगता है कि ये जो ना काफ़ी पहले की। तो व्यूअर्स, उम्मीद है आपको आज का हमारा व्लॉग काफ़ी अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। आज हमने कोशिश की है कि मुल्तान में जो Shiv Temple था इसको एक्सप्लोर किया जाए और आप लोगों को इसके जो पोशीदा जगह थी, पोशीदा राज थे, उनसे पर्दा उठाने की कोशिश की गई है। तो इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हम कोशिश कर रहे हैं कि अपने कल्चरल हेरिटेज को विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन उसको प्रमोट करें, हम डाइवर्सिटी को प्रमोट करें। हम सब का मोटिव यही होना चाहिए कि हम इस तरह की जितने भी हमारे कल्चरल मॉन्यूमेंट्स हैं, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स हैं, उनको प्रमोट करें। तो घूम विद मोहसिन जी और पाकिस्तान टूरिज़म भी इसी के ऊपर काम कर रहे हैं। तो आप लोगों की सपोर्ट होगी तो हम इसको नेक्स्ट लेवल पर लेके जाएंगे और आप लोगों को मज़ीद इस तरह की जगह भी दिखाएंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए।